डिजिटल होते भारत में सेफ बैंकिंग के लिए एक और आसान रास्ता UPI, UPI यानि Unified Payments Interface एक ऐसा मोबाईल अप जिसके जरिये एक बैंक का यूजर दूसरे बैंकों के अलग-अलग खातों में आसानी से पैसे ट्रांसफर कर सकता है अधिकांश बैंकों का अपना एक UPI एप होता है तो जिस बैंक में आपका एकाउंट है अपने मोबाईल के प्ले स्टोर से उस बैंक का UPI एप डाउनलोड कीजिए फोन में एप्लिकेशन लौग-इन सेट कीजिए अपना M-PIN सेट कीजिए अपने bank account को register कीजिए अपना vpa pin यानी virtual address बनाईए और vpa द्वारा जिसे पैसे भेजने हैं उनका virtual address और जितने पैसे उन्हें भेजने हैं भरिए नीचे एक remarks का box आएगा इसमें अपने पैसे भेजने का मकसद जैसे की deposit, fees या gift जो भी आपका उद्देश्य हो ये जानकारी भरिए और फिर अपना pin यानी password डालते ही कुछ ही क्षणों में आपके account से उनके bank account में पैसा transfer हो जाएगा इसकी जानकारी तुरंत आपके registered mobile number पर आ जाएगी साथ ही जिस व्यक्ति को आपने पैसा भेजा है उनके mobile number पर भी उनके account में पैसा जमा होने का message आ जाएगा इसके अलावा अगर आपको जिसे पैसे भेजने हैं उनका VPA नहीं मालूम है तो आप उनके account number और IFSC code के माध्यम से भी पैसे भेज सकते हैं इसके लिए हमें उनका account number और उनके bank का IFSC code डालने की जरूरत होती है और इसमें भी अंत में रिमाक्स भरना होता है तो अपने पैसे भेजने का उद्देश भरिये और फिर आपका PIN यानि password भरते ही एक bank account से दूसरे bank accountों में पैसे transfer तुरंद कीजिए UPI के जरिये एक रुपए से एक लाख रुपए तक का लेन देन कभी भी कहीं से भी ना login करने की जरूरत नहीं किसी card की और नहीं कोई OTP का चक्कर एक बार के बाद न कोई number भरना नहीं किसी किस्म का card number देने का जहन जग नेक्स्ट जेनरेशन के लिए तैयार है इंडिया UPI है सेफ बैंकिंग का बहतर आइडिया शुरू करो अच्छा लगेगा डिजिदन अपनाओ मजबूत भारत बनाओ